जयमा इंद्राक्षी जयम्बे इंद्राक्षी धान में दर्शुक को आप सभी का महार्दिक स्वागत करते हैं आज के दिन जिन जात्कों का जनल दिवस है मेरी जनिवर्सरी है उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुप कामना है और साथ ही साल का प्रथम दिन है इंग्लिश नव वर्ष की आप सभी को बहुत बहुत शुप कामना है जगदंबा की करपा आप सब को प्राप्त हो आप सब के समस्त कारिये इस वर्ष सिद्ध हो जाए सन 2022 में हम क्या भूलाए, क्या छोडाए, क्या नहीं कर पाए हम सब को प्राप्त हो, इश्वर की ही करपा है जो हम सन 2023 देख रहे हैं नहीं तो कितने अपने अपनों से करोना काल में और बहुत सारी बातों में दूर हुए है हमने इस बार आपको बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आई थी हमने सन 2023 के जनवरी से लेकर के जनवरी के उपाए में से लेकर के मीन तक के दिये हैं वो आप लोग ध्यान से उन्हें जरूर कीजेगा ताकि ये वर्ष आपका बहुत अच्छा वैतीत हो सके आज रवीवार का दिन है संडे का दिन है और रवीवार से नया वर्ष प्रारंबु है बहले इंग्लिश वर्ष है लेकिन देखो 365 दिन एक नए पड़ाओ में आज हम कदम रख रहे हैं तो हमारा एक नए पड़ाओ में कदम शुब हो, हमारी चाल शुब हो, हमारे ग्रह शुब हो, हमारी जिन्दगी शुब हो, है न? तो आईए पहले पंचाग देखते हैं, फिर आगे की बाते करते हैं, एक जन्वरी सन 2030, बड़ा जीव लग रहा है बोलते हुए, अब तक 22 बो अब देखो, अश्वनी नक्षत्र है, जन्मे जाते गण मूल की सिरेणी में जाएंगे, करीब साड़े बारा बज़े तक का ये योग अश्वनी कर रहेगा, हम सम्वंत, हमने कल भी बताया था, सम्वंत 79 में हम लोग हैं, हम अंग्रेजी कलेंडर से 57 साल आगे हैं, 57 यर्स हम लोग आगे हैं, और बहुत सारी चीजों में आपको पताईए, भारत में कितनी संसकर्ती, कितना ग्यान, सारी चीज़े चिपी हैं, आध्यात्मिक विद्या भारत के कोने कोने में चिपी है, अब ये जो नया वर्ष प्रारंब हुआ है, ध्यान रखना, शुब कारियों क की तरफ हमें बढ़ना है, स्रेश्ट कारियों की तरफ हमें बढ़ना है, हमें एक पशु की तरफ मृत्यू को प्राप्त नहीं करना है, भागवान ने हमें मनोमस्तिक्ष दिया है, हम अपने दिमाग को थोड़ा सभी धंग से प्रियोग मिलाएं, तो मानव देव बनते मान अवतार लेकर के राम के रूप में आते हैं, तो कर्भी कर्शन के रूप में आते हैं, है ना, तो ये भगवान ने मनुश्य बहुत ही सोच समझ करके इस योनी को बनाया है, इसलिए भाया, अब 2023 इस्वर की करपा से प्राप्त हुआ है, भगवती की करपा से प्राप्त हुआ परना चाची, ताई, काकी, नानी, नाना, मौसा, मौसी, फुपा, कितने सारे रिष्टे हैं न हमारे हैं और कितना अच्छा लगता है, सबसे आशिरवात लेना, और जो आपके मित्र हैं, वो वाले कुँ से? जो आपसे रूठे पड़े हैं, जो आपसे नराज हैं, चाहें वो मित्र हो, चाहें आपके रिष्टे हो, उन सब को फॉन करना, अब चिठी पत्री तो कम हम लोग डालते हैं, फॉन पर ही सारी बाते हो जाती, अपनी तरब से नीचे जुकने में बहुत बड़ी बात होती है नीचे वो ही जुकते हैं जिनके कदम आगे बड़े होते हैं आपने अनेकों मंदलों के तिर्थों के दरवाजे देखे होंगे जब हम जाते हैं तो नीचे जुक करके जाते हैं और जब नीचे जुक करके आगे बढ़ते हैं तो महास्वक्ती के साक्षातकार हमें होते हैं इसलिए मेरे सभी सुन्दर सुन्दर पाट को साध को जुकने में बढ़ाई होती है और भलाई होती है फलदार रक्ष भी जुके होते हैं इसलिए आज का दिन कीमती है रिष्टों को मधुर बनाने का भी दिन है जान रखना सारी बाते और संबब हो सूरिय देवता को आज दो-तीन बार निहार करके प्रणाम करना लाल चंदन मस्तक के उपर पिलग लगा के रखना और कहीं आसपास गव शाला हो वहां थोड़ा गव मातां को जाकर के गुड़ खिलाना बच्चों को आज दाना डालना बच्चों से प्यार करना घर में खटपट नहीं करना समझ गए ना मतलब लड़ना नहीं है प्यार से रहना अब आप ऐसा ना समझे के हम कहने हैं आप लड़ते हैं नहीं साब आप नहीं लड़ते हैं आप तो बहुत अच्छे बच्चे हैं लेकिन आज बिलकुल नहीं, आज शरारत बिलकुल नहीं, बहुत अच्छे से मन को समझा करके हमें आगे बढ़ना है, और जितना हम प्यार बाट सकते हैं, हमें उतना प्यार बाटना है, ग्यान बाटना है, प्यार बाटना है, जो व्यक्ति प्यार बाटता है न, वो बहुत प्यारा होता है, उसके इर्द गर्द पशु पक्षी मनुश्य सभी उसकी तरफ जुग जाते हैं, प्यार की कीमत नहीं होती हैं, इसलिए प्यार बाटने का प्रियास किया करें, हमें संग्रह कम आना चाहिए, लेकिन हमें बाटना जाने आना चाहिए, देने की प्रवत्ती हम सो बीज करके हमें वापस कर देती है इसलिए बाटते रही है देती रही है परम पुझे गुर्देव पंड़े शिरी रांग शर्मा की जैहो वो कहते हैं कि बो और काटो मतलब अच्छा कुछ करो उसका फल तुम्हें मिलेगा है मिलेगा अच्छा करम करो उसका फल तुम्हें मिलेगा है मिलेगा और एक बात गुर्देव ने हैसी कही जो मन को जंग जोर देती है आज मैं आपसे कहूंगा क्या हमारा भाग्य हमारे पुरुशार्ट से हमारे अच्छे करम से ही हमारा भाग्य बदलता है हाँ यह है कि हम भगवान का शुव आशिस लेने का हमेशा परियतन करें और भगवान का जब शुव आशिस होता है तो उनके आशिस में क्या चीपी होती है बात कि देखो जो तुमने करम किये हैं अब आगे मत करना जैसे एक मा डाटती हैं पिता डाटते तो बास्तम में मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता है बड़ी बड़ी ज्यान की बातें हमारे बड़े बताते रहे हैं बास्तम में भारत ज्यान की धरा है ज्यान की भूमी है रत्न परसीवनी है यह धर्ती रत्रों को पैदा करने वाली है भारत की भूमी और एक चीज और आपको बताएं अच्छी संगती कीजिए अगर आपके दोस्त बलही पुराने हो और अच्छे नहीं है छोड़ दीजी उस संगती को आप 2023 में प्रवेश कर रहे हैं आगे बढ़ना है जहाड जहंकार में लिपटकर की जिंदेगी कोई खड़ाब नहीं करना है अच्छे लोगों में बैठोगे अच्छे लोगों में रहोगे जिंदेगी अच्छी होने लगेगी आकास से बरस्ता पानी मेगों का बरसात होती है न आगाज से मेगों का पानी बरसता है, वो पानी गटर में भी गिरता है, तो गटर का जल बन जाता है, वो ही जल जब गंगा जी में गिरता है, तो क्या बन जाता है, गंगा जल बन जाता है, इसलिए जैसी संगत वैसी रंगत, अच्छे से रहिए, अपने बच्चों को समझने का आप लोग पुरियास कीजिएगा अधिक न कहते हुए बस आज का तो इंद्राक्षी धाम की ओर से हमार आपको यही संग संदेश है आप जीवन में तरक्की करने का पुरियास करें मरने के बाद हाथ में कुछ भी नहीं आता है आईए समय हो चला है आज की ध्यान सा आतना का उस पट्रानी उस महारानी उस जगदंबा से प्रात्ना करें है भगवती आप विश्व का कल्यान करें आप सभी को प्रसंता दें आप सभी को शूर आशीश दें ओम सिंदूर अरुण विग्रहां त्रिनायनाम मानिक्यमोले स्पुराज स्तारा नायक से करां स्मित मुखे भापे नबाग छोरुआं पानी प्यामल पूर्ण रत्न चसकां रत्नोत परां विब्रते सोम्याम रत्न गटस्त रक्त चरणाम ध्यायत परां मंबिकाम खडगं चक्रगदि सुचाप परिगान चूलं भुसुंडिम्सिरा संखं संधदतिम्करिस्त्रिनायनाम सर्वंग वूसाबृताम नेलास मध्युत्यमास्यपाद दसकां सेवे महांकालिकां यामास्तो स्वपितै हरो कमल जो अंतुम्मदुम्कटवं विद्यो दाम समप्रवाम रिगपते स्कंदस्तिताम विशनाम कन्याम विहकरवाल खेट विलसादस्ता विरास्यविताम् हस्ते स्चक्रगरा सिखेट विशिखां स्चापम गुणं तरजनीम विप्राना मलिलात्मिकां ससिदाराम धुरगाम्तिनेत्राम वजे कवच बना लें ध्यान करें जगजन्नी की करपा हम सब के उपर बरस रही है ओम बोलते हुए नेत्रखोंने समान्य हो जाए देखो सादको हमें जो मन की बात थी जो आपसे कहना था हमने आज इस नई साल के मौके पर आपसे कही आगे आपकी इच्छा है लेकिन मुझे उमीर है कि आप बहुत अच्छे हैं और जिन्दकी को बहुत अच्छे तरीके से हम सब को मिल करके जीना है रही बात उपाई की और बहुत सारी बातों की तो वो तो हमने आपको जनवरी के मेज से मीन तक के सभी उपाई दी हैं उन्हें आप अच्छे से करिएगा और आगे हमें बहुत कुछ बढ़ करके करना है ओड़ी सा में भगवान जगनात विराजते हैं बहुत अच्छी भगवान की महिमा है आप उनके दर्शन नए साल में जरूर करिए जनवरी में महिने में जरूर करिए पहाडों में जाएं तो भगवती का वास है भगवती के दर्शन करिएगा आप आप कॉलकता की बात करें तो भगवान ने भगवती वास्त करती हैं कलकत्ता में, आपने देखा ही है भगवती महाकाली, आप कामरूप जाएं तो भगवती कामाख्या के दर्शन होते हैं, आप उत्तर-परदेस में जाएं तो भगवती शाकंबरी के दर्शन होते हैं मिरजापुर में जाएं तो विंधे वाशनी के दर्शन होते हैं आप दिल्ली में भी आएं तो भगवती कालका माई के दर्शन होते हैं कहने का मतलब हमारा आप से क्या है हाँ MP, आप MP में जाएं तो भगवती किन के दर्शन होते है बगला मुखी के दर्शन होते है आप महरास्त में मुंबई जाएं तो भगवती मुंबा देवी के दर्शन होते है द्वादत शिवलिंग के दर्शन है धाम है पुरिया है है ना कितना कुछ है हमारे पास लगता है क्या एक जीवन में हम सब कुछ को है और बहुत कुछ पाने को है बस ज्यान से मारी बातों का मंधन करना आप सब स्वस्त नहें सुखी नहें नव वर्ष की आप सभी को बहुत बहुत चुपकाम नहें और छोटे बच्चों को हमारे तरफ से बहुत प्रेम जय जय अम्बे गुरुजी से मैं तब से जुडा ह जब उन्होंने हमसे बताया कि आपके साथ ऐसे हुई तो मैं इतना आस्चर्ज हो गया कि इन्हें कैसे मार और इतना बढ़िया इन्होंने पताया इन्होंने जिसके बजह से मैं आज तक इनसे परपावित हूँ और इनका बताने का सैली वेगरा इतनी बढ़िया है जो हम अ किसी भी समस्या के समाधान के लिए प्रसिद्ध हस्त रेखा एवं वास्तु विशेशग्य प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्माजी से नोट शिवर में भाग लेने हैं तू एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुभा 10 वजे से शाम 6 बजे तक हमारे विभिन ज्यान वर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और अधिक जानकारी के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना ना भूलें करें तक देखने कारिक्रम सब्सक्राइब करें तक